हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। या देवी सर्वभूतेषु विद्यारूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। तो आपका हमारे चैनल पर स्वागत है।
दोस्तों
थर्ड क्वेश्चन देखिए, उपयुक्त सरसमिका का प्रयोग करके निम्नलिखित गुणनफल ज्ञात कीजिए। Factorize the following using appropriate identity. दोस्तों इसमें सब में क्या करते हैं हम, आइडेंटिटी हमने जैसे ऊपर वाली इस्तेमाल करी है उसी तरह की जो डिफरेंट आइडेंटिटीज, यहाँ तीन आइडेंटिटीज जो इम्पोर्टेंट हैं इस क्वेश्चन के लिए, मैं वो तीन आपको यहाँ बता रहा हूँ। जैसे a plus B का whole square, a square plus b square plus two, इसको कई जगह ऐसा भी लिखा होता है a square plus two a b plus b square, ये one and the same thing है, ये अलग नहीं है। और इसी तरह से a minus B का होल स्क्वायर यानी कि a square minus two a b plus b square, और थर्ड है a square minus b square equal to a plus b into a minus b. अब देखिए, अब यहां पर हमें ये आइडेंटिटी इस फॉर्म में दी हुई है, हमने इसको फैक्टर फॉर्म में कन्वर्ट करना। जो हमारे पास स्क्वायर वाली टर्म्स हैं इसको होल स्क्वायर में कन्वर्ट करना है। काय में कन्वर्ट करना है इनको, होल स्क्वायर में। अब आपको स्क्वायर और होल स्क्वायर में क्या अंतर होता है, देखिए यहाँ मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेके बताता हूँ, इसको मिटा दूंगा मैं बाद में। नाइन एक्स का स्क्वायर का मीनिंग क्या है, नौ का अलग, नौ अलग है और स्क्वायर केवल x का है। और अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं, ये बराबर नहीं है क्योंकि नाइन का स्क्वायर भी हो गया इसमें, इसमें x का स्क्वायर भी हो गया। बोलते हैं हम होल स्क्वायर और ये है नाइन एक्स स्क्वायर। पढ़ेंगे कैसे, इसको पढ़ते हैं नाइन एक्स स्क्वायर, इसको पढ़ते हैं नाइन एक्स होल स्क्वायर, ठीक है, नाइन एक्स होल स्क्वायर। अब देखिए हम क्या करेंगे यहाँ पर, तो थ्री एक्स स्क्वायर है, नाइन एक्स स्क्वायर है, इसको होल स्क्वायर में कन्वर्ट कर लिया। ठीक, हमने इस प्लस वाली आइडेंटिटी है क्योंकि यहाँ सारे प्लस के हैं, इसको मैं यहाँ से फिलहाल रब कर रहा हूँ ताकि मेरे पास स्पेस बन जाए ज़्यादा, मैं बड़ा बड़ा यहाँ लिख सकूँ आपके लिए। हमने फर्स्ट टर्म को नाइन का वर्गमूल होता है वो लिख लिया थ्री और उसका एक्स यानी कि थ्री एक्स का होल स्क्वायर प्लस ये फॉर्मूले से लिया इंटू ए, ए की जगह क्या है थ्री एक्स। अभी बी मुझे नहीं पता और बी क्या है वाई का स्क्वायर, ये वाई स्क्वायर था ना, ये बी क्या हो जाएगा मेरे पास इंटू वाई, ये इंटू होता है यहाँ डेसिमल जो नीचे लगता है, बीच में लगेगा तो वो डेसिमल होता है, नीचे कॉर्नर पर लगता है उसको इंटू बोलते हैं। अब ये क्या बन जाएगा थ्री एक्स प्लस वाई का, मीन्स अगर इसको फैक्टर करनाने हैं स्क्वायर मीन्स इन दोनों इस टर्म को दो बार हम लिख देंगे, ये इसके फैक्टर बन, ये हमारे पास इसका फर्स्ट पार्ट था दोस्तों।
अब सेकंड पार्ट में देखिए, four y square minus y plus one. अब वन का होल स्क्वायर बन सकता है ना, का जो है वाई फोर वाई स्क्वायर का होल स्क्वायर क्या बनेगा, वाई स्क्वायर माइनस, जो आइडेंटिटी कौन सी इस्तेमाल कर रहे हैं यहाँ, माइनस वाली, ए माइनस बी का होल स्क्वायर किसके बराबर, अभी ऊपर भी लिखी थी, a square minus two a b plus हो गया a square minus two into a into b plus b का क्या हो जाएगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर। और जिसका स्क्वायर किया वो क्या करते हैं दोस्तों, उसको हम बार लिख देते हैं, बार लिख देते हैं इसको, ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। ठीक है, थर्ड में देखते हैं, x square minus y square upon hundred. वही तरीका, आइडेंटिटी मैंने आपको बताई हुई है, दोबारा लिख देता हूँ, ए वाली लिखता हूँ, ए वाली ज़्यादा बेटर रहेगी ताकि एक्स और ए में डिफरेंस पता लग जाए। A square minus b square के बराबर a plus b into a minus, तो हमने होल स्क्वायर में कन्वर्ट करना है, एक्स का square minus y upon ten, क्योंकि टेन का स्क्वायर हंड्रेड होता है, होल स्क्वायर हो गया ये, ठीक है ना, तो ये स्क्वायर हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसको अलग अलग का, का जैसे यहाँ पे लिखा एक बार प्लस में और एक बार माइनस में, प्रकार के हम फैक्टर इसको, यानी कि x plus y upon ten और x minus y upon ten, ये दो फैक्टर इसके बन जाएंगे। क्वेश्चन तीन ही थे दोस्तों, थर्ड क्वेश्चन हमारा यहाँ पर।